Hi friends, welcome back to my YouTube channel Lucky's Kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ प्रॉन मछली रेसिपी। वीडियो को बिना स्किप करे हुए लास्ट तक देखना और वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में ज़रूर बताना ये प्रॉन मछली आपको कैसी लगती है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अब कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा इसमें प्रॉन मछली फ्राई करने के लिए तेल में डाल देंगे। आप अपनी मछली अनुसार तेल डालना। अगर आपकी मछली एक किलो है तो सौ एम एल तेल डालना। यहाँ पर मैं पचास ग्राम मछली ले रही हूँ, इसीलिए मैं पचास एम एल तेल डाल रही हूँ। और मैं इसमें हल्दी नमक भी डाल दी। जब इसमें आप नमक डाल दोगे तो इसमें पानी निकलने लगेगा। अब इसे तब तक मिलाना है जब तक इसका पानी सारा ख़त्म ना हो जाए। और इसमें छोटा चम्मच लाल मिर्च, छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट को डाल देंगे। इसे डालने से ये जो मछली का टेस्ट है वो बहुत अच्छी आएगी, इसीलिए मैं ये मसाला डाल रही हूँ। और इसे और एक मिनट तक मिलाने के बाद इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब इसको हम निकाल देंगे। सारे मछली को निकालने के बाद और इसी कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे और इसी तेल में कुछ खड़े मसाला डालेंगे और एक तेज़पत्ता और दो बारीक कटा हुआ प्याज को डाल के अच्छे से प्याज को भून लेंगे। प्याज जब अच्छे से हो जाएगा तो ये इसी तरह गोल्डन कलर का हो जाएगा। और इसमें तीन बारीक कटा हुआ टमाटर को डाल देंगे। आप इसमें टमाटर ज़्यादा डालना, इससे क्या होगा, ये जो ग्रेवी वो बहुत ठीक होगा और टेस्ट में भी बहुत अच्छी आएगी। और टमाटर को अच्छे से भूनने के बाद इसमें दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट को डाल के अच्छे से मिला लेंगे। ये सारे मसाला को अच्छे से मिलाना है और ये मसाला अच्छे से पकने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी देंगे और इसे मिला लेंगे। पानी देने से ये मसाला जल्दी से पक जाएगा। और इसमें छोटा चम्मच लाल मिर्च, छोटा चम्मच नमक, छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, छोटा चम्मच जीरा पाउडर डाल के अच्छे से मिला लेंगे ये मसाले को। अब मसाले को जितनी देर पकाओगे आपकी करी की टेस्ट बहुत अच्छी आएगी। और इसमें तीखे के लिए तीन हरी मिर्च काट के डाल रही हूँ और कुछ धनिया पत्ता डाल के अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें मैंने जो फ्राई करके रखा था प्रॉन मछली इसमें डाल दूंगी। मसाले में मछली को अच्छे से मिला लेंगे ताकि मसाला और मछली अच्छे से मिल जाए। और इसे लगातार मिलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे चिपक कर सारा मसाला जल जाएगा। और इसे अच्छे से मिलाने के बाद एक कटोरी पानी दे दूंगी। आप अपने अनुसार ग्रेवी कितना चाहते हो पानी देना, मैं जितना ग्रेवी चाहती हूँ इसलिए मैं एक कटोरी पानी दी। और इसे
दो मिनट के लिए हाई फ्लेम में ढक देंगे। पहले तो आपको मैं सॉरी कहना चाहती हूँ क्योंकि आपको बीच में मेरी बकबक सुननी पड़ेगी। मैं ये कहना चाहती हूँ, आप वीडियो को लाइक क्यों नहीं करते हो? आप एक लाइक करोगे तो मेरी वीडियो आपकी तरह हर लोगों के पास और मेरी वीडियो पहुँचेगा। आप अगर लाइक कमेंट करते हो, प्लीज़ यार एक लाइक कमेंट कर दिया करो ना।
मेरी वीडियो सबके पास पहुंचना चाहिए। अगर आप एक लाइक एक कमेंट करते हो, प्लीज़ यार कर दो ना।
दो मिनट के बाद आप देखना आपकी करी एकदम से रेडी है। देखा ना ये करी बनाना कितना आसान है। आप देख सकते हो मेरी करी कितनी अच्छी से हो गई है और इसका कलर भी बहुत अच्छी है ये और इसकी ग्रेवी भी एकदम से ठीक है। और इसके ऊपर छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और कुछ धनिया पत्ता भी डाल देंगे इसके ऊपर। आप इसे ज़रूर बनाना, आपको बहुत पसंद आएगी ये करी। और ये करी को गरम-गरम चावल के साथ खाना, ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगी चावल के साथ।
आज की मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना।